अच्छा एक बात बताइए गुरु जी ऐसा क्या हुआ कि जो यूथ थे जो युवा थे वो पहले मोदी भक्त थे और ऐसा मोदी जी ने क्या कर दिया कि वो साल दो साल से मोदी भक्त छोड़कर मोदी विरोधी हो गए?
हम्म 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 हम्म। विरोधी हो गए, बात सही है।
क्या कारण है?
देखिए, सबसे पहले तो उनका एक बहुत बड़ा सुने होंगे आप, वो क्या बोलते हैं ना कि पकौड़ा तलना भी रोजगार है, सुने हैं ना जी? क्या वाकई में है?
जी जी।
अब जिस डिफिनेशन से, जिस जो वो जो बता रहे हैं कि पकौड़ा तलना भी रोजगार है, तो शायद उनको रोजगार का परिभाषा नहीं पता है। वो जिस प्रकार से परिभाषित कर रहे हैं उस प्रकार से भीख मांगना भी रोजगार हो जाएगा।
सही बात।
तो क्या छात्र लोग भीख मांगे?
नहीं, ऐसा तो नहीं।
भीख मांगेगा तो कहेंगे कि रोजगार है, ये सच में? तो सबसे पहले तो उनको परिभाषा पता होना चाहिए। दूसरी बात, छात्र लोग को कोई बहका नहीं सकता है। छात्रों के साथ जो दर्द मिला है और जो धोखा हुआ है ना, वो वाकई में आपको दिलो और दिमाग को हिला देगा। अरे उन्हें तो बर्बाद किया, उनको पीढ़ियों को ही बर्बाद किया। सबसे बड़ी बात है कि वैकेंसी उनके समय में नहीं आया, छह साल से वैकेंसी नहीं आया, और आया भी तो छप्पन सौ छियानवे वैकेंसी आया। सबसे पहला प्रहार वेटिंग में किया गया। देखिए, ये मैं बता रहा हूं कि छात्र कभी भी मोदी का support नहीं करेगा, क्योंकि छात्रों को दर्द पर दर्द, दर्द पर दर्द मिला है। वेटिंग ग्रुप डी में हटाया गया। वेटिंग का मतलब समझिए कि अगर 100 सीट है तो पहले डेढ़ गुना बुलाया जाता था, क्योंकि जो भी ग्रुप डी में बच्चे जो होते थे वो क्या करते थे, नौकरियां तो छोड़ देते थे या तो उनको प्रमोशन हो जाता था, तो बाकी जो बच्चे होते थे डीवी में डेढ़ गुना बुलाया जाता था, तो बाकी जो बच्चे होते थे उनको नौकरी दी जाती थी। लेकिन वेटिंग को खत्म कर दिया गया। कहने का मतलब अगर 100 बच्चा है तो इसमें से 40 बच्चे बच-, नौकरी अगर छोड़ेंगे तो फिर वही वाला वैकेंसी ऐड करके दे दिया जाएगा और बोला जाएगा कि ये तो नया वैकेंसी निकाला जा रहा है। तो सबसे पहला तो यहां पर प्रहार जो किया गया, जो छात्र इस चीज को समझ रहे हैं कि वेटिंग को खत्म कर दिया गया, जो छात्रों का एक जायज मांग था, तो वेटिंग के लिए भी छात्र आंदोलन किए और ट्विटर कैंपेन किए, वहां पर कोई नहीं सुनवाई हुई। दूसरी बात, छह साल पर मात्र जब वैकेंसी आई तो मात्र छप्पन सौ छियानवे वैकेंसी आई। सोचिए, ये इतना बड़ा दर्द था, क्योंकि सालों लंबे समय से लोग इंतजार कर रहे थे कि अब कुछ, और इसके पहले तो 2 लाख से ऊपर हुआ ही था, संसद में बोला गया था कि सीट खाली है रेलवे का। वो क्या हुआ, 2 लाख से ऊपर खाली और मात्र पांच हजार छह सौ छियानवे, ऊंट के मुंह में जीरा। अरे ये बहुत बड़ा छल है। दूसरी बात, अगर हमारे देश में रोजगार नहीं होता तो कहा जाता रोजगार है, वैकेंसी खाली है, फिर भी नहीं निकाला जा रहा है। इसके पीछे रीजन क्या है भाई?
छात्रों को आप मारना चाहते हैं, छात्रों को आप बचने नहीं दीजिएगा, आपको मंशा क्या है वो तो बताइए। तो इस प्रकार से वेटिंग वैकेंसी ना देना, वैकेंसी होते हुए भी सोचिए कि अगर हमारे देश में रोजगार नहीं है तो लोग विदेश में जाते हैं, दूसरे जगह रोजगार काम करने के लिए जाते हैं, और जब वो काम करने के लिए जाते हैं क्योंकि हमारे देश में रोजगार नहीं है, तो रोजगार होते हुए भी सरकार नहीं दे रही है। दो लाख के जगह छप्पन सौ छियानवे आई है। और विरोध करने पर जब लोग, देखिए सबसे बड़ी बात है कि छात्र आंदोलन कब करते हैं, जब उनके साथ अन्याय होता है, और ये बहुत बड़ा अन्याय हुआ, इस अन्याय को वो सह नहीं पाए, और जब आंदोलन भी किए, अपना मांग को रखे कि वैकेंसी को इंक्रीज कीजिए, आप बढ़ाइए, आखिर इतना कम सीट क्यों? एएलपी का जो वैकेंसी आप निकालें और टेक्नीशियन का साथ में, ये कहीं से भी सही नहीं था। बहुत सारे टीचरों ने साथ दिया, छात्र पटना में आंदोलन किए, उन पर लाठियां बरसाया गया, छात्र जख्मी हुए, एकदम सुना ही नहीं गया यार, ये क्या तमाशा बना रखे। तो छात्रों के साथ जो हुआ, और वर्ग की मैं बात नहीं कर रहा हूं, किसान को तो आप जान ही रहे हैं, देख ही रहे हैं, तो मैं छात्र की बात कर रहा हूं, ये छात्र कभी सपोर्ट करेगा ही नहीं मोदी को, इस चीज को आप समझ लीजिए। इस सिस्टम को वो कभी सपोर्ट नहीं करेगा, क्योंकि इस सिस्टम को आपने पहले जो सिस्टम था उसको बिगाड़ दिया है। अरे कुछ नया कीजिए, कुछ अच्छा कीजिए। पहले से वेटिंग चला आ रहा था, वेटिंग हटा दिए, वैकेंसी पहले भी आ रही थी, 2019 में वैकेंसी जो आई, लाखों लाख में वैकेंसी आई, अभी उसका प्रोसेस चल ही रहा है। तो लाखों लाख में वैकेंसी आती थी, उसको आप हजारों में कर दिए। अरे बिहार का वैकेंसी है जी, इससे अच्छा तो बिहार में आया है, राज्य स्तरीय वैकेंसी है। तो ये बहुत बड़ा प्रहार है। छात्र और वर्गों को लगेगा कि छात्र बहकावे में आकर के, किसी की बातों में आकर के बहक गए हैं, है ना, आ, वो किसी और की बात में आकर के सरकार का विरोध करते हैं। तो सरकार का विरोध, क्योंकि छात्र लोग पढ़ा लिखा है, समझदार है, वो समझता है, और तो और आ, समझता है इसलिए वो विरोध करता है, क्योंकि किसी के बहकावे में नहीं है। दूसरी बात है कि मोदी जी सपना दिखाते हैं कि दो हज़ार सैंतालीस में ये होगा वो होगा। अरे किसी को सपना दिखाने से नहीं होगा, आप फिर से आप किए क्या वो हमें बताइए। दूसरी बात, किसी को भी मंदिर मस्जिद प्यारा तभी लगता है जब रोजगार होता है। आप अब अगर आप बहुत सारे मुस्लिम कंट्री भी होंगे, पता ही होगा, तो मुस्लिम कंट्री में मस्जिद मस्जिद बहुत है, तो क्या मस्जिद सिर्फ हो जाने से देश का विकास हो जाएगा? सिर्फ मंदिर बना देने से क्या देश का विकास हो जाएगा? क्या हिंदू को सिर्फ मंदिर चाहिए? क्या मुसलमान को सिर्फ मस्जिद चाहिए? अरे रोजी रोटी कपड़ा मकान ये जरूरी है ना, उसको आप खत्म कर रहे हैं। ये उस जो हमारे पास वैकेंसी है, रोजगार है, आप नया नया सृजन करने आपको भी नहीं कर रहे हैं, जो है उसको कीजिए ना, उसको खत्म कर रहे हैं। और मामला क्या है? तो बहुत बड़ा ये आंदोलन हुआ था।
तो छात्र लोग तो कभी नहीं सपोर्ट करेगा जी, कभी नहीं सपोर्ट करेगा। छात्रों के साथ जो वार प्रहार जो हुआ है ना, वो असहनीय है। उनके समय में वैकेंसी नहीं आना, फिर से नए नए बहाने देना, प्रतिवर्ष वैकेंसी आएगा। अरे प्रतिवर्ष आप पाँच पाँच हज़ार भी वैकेंसी निकालेगा तो चार साल पाँच साल पे वैकेंसी अगर आप दीजिएगा तो पच पच्चीस पच्चीस हज़ार, ये कहाँ से मिल पाएगा लाख? वो पाँच हज़ार भी प्रतिवर्ष वैकेंसी दीजिएगा ना, फिर भी घोटाला है ये, ये कुछ इससे होने वाला नहीं है। तो दोस्त ये आप क्लियर हो जाइए, ये सभी वर्ग जान लीजिए कि छात्रों के साथ बुरा हुआ है और ये छात्र जान रहे हैं, समझ रहे हैं, छात्र किसी के बहकावे में नहीं है, छात्र किसी बहकावे में नहीं है। और किसी और वर्ग के साथ जो हो रहा है वो तो अपना जान ही रहे हैं अपना हाल, लेकिन छात्र अपना हाल जान रहा है। जो छात्र नहीं जान रहे हैं, समझ रहे हैं, वो छात्र फिर है ही नहीं, है ही नहीं। बहुत बड़ा प्रदर्शन हुआ, रवीश कुमार जी हम लोगों का बात उठाएँ, छात्रों को लेकर के जो लाठीचार्ज हुआ पटना में, विरोध किए कि भाई हमारा वैकेंसी तो इंक्रीज कर दीजिए, कुछ बात नहीं सुना गया। आपको पता होना चाहिए कि vernacular press act Lord Lytton का जब शासनकाल था तो उस समय पारित किया गया था। क्यों? क्योंकि जो समाचार पत्र थे उनको बंद करना था, देश के देश हित के लिए जो समाचार पत्र जो समा, अ, लोगों को न्यूज देने का काम करते थे, समाचार पहुँचाने का काम करते थे, विशेषकर जो सोम प्रकाश था उसको बैन कर दिया गया, प्रतिबंधित कर दिया गया था लॉर्ड लिटन के शासनकाल में। तो जिन्होंने भी शासन व्यवस्था को हमारे देश में शासन करना चाहा है, लूटना चाहा है, वो सबसे पहला प्रहार अगर करता है तो समाचार पत्रों का करता है। और इसका जीता जागता एग्जाम्पल 1878 का आप देखिएगा, लॉर्ड लिटन का शासनकाल था, उस समय वर्नाकुलर प्रेस एक्ट पारित किया गया था। बोलने की आजादी छीनी जा रही है, सोचिए ये हाल है यार। कभी नहीं मानेंगे छात्र, इस चीज को समझेंगे। कोई भी आकर के कितना इसको फुसला दे, मान जाओ मान जाओ, छात्र मानने वाले नहीं है, क्योंकि छात्रों के साथ बहुत बुरा हुआ है। अब उनके समय में एज निकल गया तो उनके समय वैकेंसी नहीं है, नौकरी नहीं लगा, तो क्या उनको जिंदगी भर ही दर्द होगा ना। तो इस दर्द को खत्म हमारी सरकार ही कर सकती थी वैकेंसी निकाल करके, क्योंकि उसके समय में तो वैकेंसी ही नहीं आया, वेटिंग को खत्म कर दिया गया जो हमारा पहले से ही चला आ रहा था। आपसे नया हम कुछ नहीं मांग रहे हैं, जो पहले से आ रहा था उसी को कीजिए ना। आपको नया करने से आप ऐसा नया करें कि छात्रों में खुशी आए, छात्रों को दर्द पे दर्द, दर्द पे दर्द दे रहे हैं। और आप तो बहुत कुछ बोले थे, 2 करोड़ बोले थे जी प्रति वर्ष देंगे वैकेंसी। अरे 2 करोड़ क्या, 2 ही लाख दे दो ना, अरे 2 लाख भी नहीं दो यार, जो आ रहा है वो दे दो ना। तो फिर हम लोग बेवकूफ थोड़ी हैं जी, कहाँ खोए हुए हैं, क्या कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, हम लोग को ही बताइए, ठीक है। तो ये आप समझ सकते हैं कि छात्र इस सिस्टम के खिलाफ है, ये सिस्टम पूरा गंदा है और इस सिस्टम से छात्रों को भारी नुकसान हो रहा है। इस सिस्टम को सरकार को बदलने की जरूरत है और बदलने के बाद भी जो छात्रों को भारी नुकसान हुआ है उसका तो भरपाई नहीं हो सकता है दोस्त।